जजज के अपने घर में यह हो रहा है, तो इस पे तो फिर वो ही कहा जा सकता है, यह चराव तलयान दे रहा है, तो जिस जजज को जो इतना अंधा जजज है कि उसको पूदी नहीं नज़र आ रहा है कि उसकी घर में किसी के साथ दुल्म हो रहा है तो और अल्ला ने उसको जज की बीवी अगर अपनी मुलाजिमा पर रिजवाना नाम की मुलाजिमा पर तशद्द करती है उसको दूसरे दिन नी बेल मिल जाती है क्या लगता है आपको कि उसको बच्ची को इनसाफ मिल पाएगा और वा है लगता है कि बाहत की बाएगरो पाएगा की तरुस्द इनसाफ दूसरे की Agreement Russia मुलाजिमा पर बॉस्द के मुलाजिमा पर रहता है। कि अधालतों के बहुत सारे फैस्ले बड़े मतनाजह होते हैं। जिसमें हमेंन नजर आ रहा होता है। कि जो बहुत को बाहुतसरु लोंग है माश्रे में वह अपने अस्रोरसूं के इस्तमाल करते हैं। और आईन और कानून को अपने मुटाबिक धाल कर अपने हक में फैसले लेने में काम्याब हो जाते हैं। और यही हमें जो उरिजवाना वाला मौमला है उसमें बड़ी अनफॉर्चुनेट यह बात है कि जिस तरीके से पहिमाना तशदुत करके तकरीवान उस बच्ची को मार दिया गया था और अल्ला ने उसको दुबारा जिर्नगी दिया है लेकिन आप अंदाजा लगाएं कि यह कि भी वही अगयन बात है कि हमारा माश्रा हमें कहां पर हम लाके खड़ा गर दिया और जोहां जजज के घर में यह हो रहा है जिस जजज के अपने घर में यह हो रहा है तो इस पे तो फिर वही का आजा सकता है कि चराग तले अंदेरा है कि जो जजज अपने घर में एक मसल पिना यंदा जाज जाए कि उसको पुदी में नज़र आ रहा कि घर में किसी की साथ घल मों ऑ Fit Washington किसी को ऐसे की रोक करुदी इसको बीकिने जाव कर देगा उसको नहीं इसाव दे सक्ड़ा जाए कुछ से हमारे मुलकी सब भड़ी हो गई हैं यानि कुछ तो जराइम ऐसे होता हैं जो कवणिन के तहर जराइम एं और बुछ तो एक अखलाग्यात होती हैं कि आप खुद ही नहीं कुछ चीज़ें सोच भी नहीं सकरे होते हैं कजा आप कैसे किसी के साथ जल्म कर सकते हैं तेकि फिर से वड़ी बात कि चार्ड लिबर वैसे भी जूर्म है पाफिसाद है और जजज के गर में चार्ड लिबर कवानीन की तो खिलावर्जी है यह यह अखलावियात को भी हमने मात दे दिवी है यहां पर भी हम नीचे आ गए तो यह प्रॉब्लम सारी तरफ से हैं